Jaishriram. Ramayan ये एक ऐसी पुस्तक है जिसे आज भी हम सब समझ ही रहे हैं। Ramayan में सात कांड हैं। हर कांड का अपना अलग महत्व है। इन्हीं में से एक कांड है Sunderkand. Sunderkand पूरी तरह से Hanuman जी को समर्पित है कि किस तरह से उन्हें अपनी शक्तियां ज्ञात हुईं, उन्होंने समुद्र पार किया, सीता जी को खोजा, सीता जी से मिले, श्री राम जी का संदेश दिया, फिर लंका दहन और वापस श्री राम जी के पास लौटकर सीता जी का संदेश दिया। इन सब पर आधारित है Sunderkand. लेकिन Sunderkand का नाम Sunderkand ही क्यों है, इस पर है हमारा आज का तथ्य। लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का नोटिफिकेशन प्रेस करें ताकि इसी तरह की जानकारियाँ आप तक रोज़ पहुँच सकें। आइए शुरू करें। Sunderkand का नाम Sunderkand क्यों है? कहते हैं रावण की लंका त्रिकुटाचल पर्वत पर थी। त्रिकुटाचल यानी तीन पर्वतों का आंचल। तीन पर्वत में से पहला पर्वत है सुबेल पर्वत। सुबेल पर्वत ही वो पर्वत है जिसके मैदान पर प्रभु श्री राम और रावण का युद्ध हुआ था। दूसरा पर्वत है नील पर्वत। इस पर्वत पर राक्षसों के महल थे। तीसरा पर्वत है सुंदर पर्वत। इसी पर्वत पर अशोक वाटिका थी। अशोक वाटिका जहां पर रावण जब सीता का अपहरण करता है तो वो उन्हें अशोक वाटिका में ही रखता है। Hanuman जी की भेंट सीता जी से अशोक वाटिका में ही हुई, इसीलिए इस पूरे कांड का नाम Sunderkand पड़ गया। तो कैसी लगी आपको मेरा आज का ज्ञान? कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइएगा। Jaishriram.